Hello everyone, welcome to my channel Norcet Aiims. जी हाँ दोस्तों, आज अपने बात करते हैं जो राजस्थान के अंदर RUHS यानी Rajasthan university of health science की तरफ से पोस्ट बीएससी नर्सिंग के जो अब की बार एडमिशन होने हैं 2023 की रिगार्डिंग, उसके रिगार्डिंग आज अपना वीडियो रहने वाला है कि सर कैसे होगा एडमिशन, कितनी रहेगी cutoff, कौन-कौन सी हमारी गवर्नमेंट कॉलेज है और प्राइवेट कॉलेज है, कितनी seat Matrix है, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से रहने वाली है। अगर आप पोस्ट बीएससी नर्सिंग में एडमिशन लेना चाहते हो अब की बार 2023 में, तो पूरा वीडियो देखिए शुरू से लेके एंड तक, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। ठीक है, तो लेके चलते हैं आज अपनी RUHS के साइट पे। साइट का नाम है Rajasthan university of site, site जो मैं गूगल पे टाइप करने के बाद आ गई है। इसमें आज अपने बात करते हैं पोस्ट बीएससी के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं आज? पोस्ट बीएससी के बारे में। ठीक है, तो पोस्ट बीएससी के ऊपर जैसे ही अपने क्लिक करते हैं तो ये पोस्ट बीएससी का क्या हो गया, पूरा डाटा खुल गया। ठीक है, पोस्ट बीएससी का डाटा खुल गया। इसके अंदर देखो आपके सामने आ रखा है, अभी तक क्या आ रखा है कि provisional result of post BSc entrance exam जो कब हुआ था, 16/7/2023 को हुआ था, और उसकी आंसर आंसर की भी अभी तक क्या हो गई, जारी हो गई, परंतु अभी तक क्या नहीं हुआ, councelling स्टार्ट है नहीं हुई। अभी तक क्या नहीं हुआ, councelling स्टार्ट नहीं हुई। councelling किसकी स्टार्ट हुई है, बीएससी नर्सिंग की स्टार्ट हुई है। तो मान के चलो आपकी councelling स्टार्ट होने वाली है बहुत जल्द। ठीक है, अब बात करता हूँ कि सर आपको councelling कैसे करवानी है। आपको गवर्नमेंट कॉलेज जो है राजस्थान के अंदर जो फ्री में पोस्ट बीएससी करवाते हैं या फिर मिनिमम कॉस्ट से जो पोस्ट बीएससी करवाते हैं गवर्नमेंट कॉलेज, उनके बारे में आपको मैं बात करता हूँ। ठीक है, तो उससे पहले मैं आपसे बता देना चाहता हूँ कि जो राजस्थान के अंदर कितने गवर्नमेंट कॉलेज है, राजस्थान के अंदर कितने गवर्नमेंट हैं, तो RUHS की साइट पे ही मैं आपको बता देता हूँ राजस्थान के अंदर कितने गवर्नमेंट कॉलेज हैं और राजस्थान के अंदर जो कितने प्राइवेट कॉलेज है जो क्या करवा रहे हैं, पोस्ट बीएससी करवा रहे हैं। ठीक है, तो लेके चल रहा हूँ मैं RUHS के इसी नोटिफिकेशन के ऊपर, RUHS के इसी नोटिफिकेशन के ऊपर जो जिन्होंने इसमें क्या दे रखा है, उन्होंने seat Matrix दे रखा है, जिन्होंने इन्होंने क्या दे रखा है, seat Matrix दे रखा है। तो पोस्ट बीएससी अपने साइट खोल ली और पोस्ट बीएससी के अंदर उन्होंने दे रखा है जो कि seat Matrix आपके सामने ओपन हो गई है, आपके सामने ओपन हो गई है। इसमें देखिए राजस्थान के अंदर जो गवर्नमेंट कॉलेज है उनकी संख्या कितनी है सर, दो है। राजस्थान के अंदर गवर्नमेंट कॉलेज की संख्या कितनी है, दो है, जिसके अंदर पहले नंबर पे आता है government college of nursing Doctor S N medical college Jodhpur वाला, ठीक है। इससे पहले मैं आपको बात कर देता हूँ राजस्थान के अंदर टॉप मेडिकल कॉलेज के अंदर जो गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज है उसका नाम है government college of nursing SMS hospital jail Marg Jaipur, ठीक है। तो ये एक नंबर का क्या है, राजस्थान के अंदर पोस्ट बीएससी नर्सिंग का गवर्नमेंट कॉलेज है, जिसके अंदर कितनी सीट रहने वाली है, पच्चीस सीट रहने वाली है पोस्ट बीएससी की, ठीक है। दूसरे नंबर गवर्नमेंट कॉलेज की बात करता हूँ तो वो है गवर्नमेंट कॉलेज जो एसएन मेडिकल कॉलेज का है जोधपुर वाला, जिसके अंदर सीट कितनी रहने वाली है पोस्ट बीएससी की, बीस सीट रहने वाली है। तो राजस्थान के अंदर टोटल गवर्नमेंट कॉलेज कितनी है, दो है। राजस्थान के अंदर टोटल गवर्नमेंट के कॉलेज कितनी है, दो है, जिसके अंदर टोटल सीट कितनी रहने वाली है, फोर्टी फाइव। जिसके अंदर टोटल सीट कितनी रहने वाली है, फोर्टी फाइव सीट रहने वाली है राजस्थान के अंदर गवर्नमेंट कॉलेज की, ठीक है। इन फोर्टी फाइव सीट के अंदर भी ही आपको एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ, जो राजस्थान के अंदर जो एसएमएस मेडिकल कॉलेज के अंदर जो नर्सिंग कॉलेज है वो एकमात्र ऐसा गवर्नमेंट कॉलेज है जहाँ पे आपको पोस्ट बीएससी, जहाँ पे आपको पोस्ट बीएससी की कोई भी फीस नहीं लगती, यानी कि आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है। फ्री ऑफ कॉस्ट क्या होती है, पोस्ट बीएससी होती है, कोई भी चार्ज नहीं होता, ओनली फॉर आपके एग्जामिनेशन फॉर्म के चार्ज लगते हैं, जो ईयरली आपका एग्ज़ाम होता है जिसकी तीन हज़ार फीस होती है, इतना ही चार्ज लगता है एसएमएस में जो गवर्नमेंट कॉलेज आप को अगर मिलेगा तो। दूसरे नंबर पे बात करता हूँ जो गवर्नमेंट कॉलेज है जोधपुर वाला, जिसके अंदर बीस सीट है, जिसमें आपको कुछ मिनिमम अमाउंट पे करने होंगे। कितने अमाउंट पे करने होंगे, मान लो लड़की है तो वहाँ पे बीस हज़ार रुपये आपको पे करने होंगे, ठीक है, और लड़के हैं तो उनको आपको चालीस या पैंतालीस हज़ार रुपये की आपको डीडी बनानी होगी, जो कि फीस ज़्यादा या कम हो सकती है, जो आपको कॉलेज में जाने के बाद आपको पता चल जाएगी, ज़्यादा फीस वहाँ पे नहीं है, ठीक है। उसके बाद बात करता हूँ, उसके बाद बात करता हूँ जो कि आपके एसएन मेडिकल कॉलेज के अंदर एक बेनिफिट ये है, वहाँ पे लड़के और लड़कियों का क्या मिल जाता है, हॉस्टल की फैसिलिटी मिल जाती है, जहाँ पे आपको मेस चार्ज पे करके आपको हॉस्टल मिल जाएगा, मिल जाएगा जोधपुर के अंदर। ये बेनिफिट रहेगा अगर आपको SN medical college Jodhpur allot होता है तो। और जो एसएमएस मेडिकल कॉलेज के अंदर गवर्नमेंट कॉलेज है जहाँ पे पच्चीस सीट है, वहाँ पे चाहे लड़की हो या लड़का हो, आपको हॉस्टल की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, आपको हॉस्टल नहीं मिलेगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है।
और जो Govt college नर्सिंग है एसएमएस वाला, जिसके अंदर 25 सीट है, वहाँ पे फर्स्ट राउंड के अंदर किसकी प्रायोरिटी रहती है, फर्स्ट राउंड में किसको प्रायोरिटी रहती है, जो इन सर्विस कैंडिडेट है। कौन है इन सर्विस कैंडिडेट? वो होते हैं जो जीएनएम करने के बाद राजस्थान गवर्नमेंट के अंदर सर्विस लग गए और उनको 2 साल बाद गवर्नमेंट अलाउ कर देती है कि आप अपना कोर्स को अपग्रेड कर सकते हो। जीएनएम के बाद आप क्या कर सकते हो, पोस्ट बीएससी कर सकते हो। जो वो बच्चे को, उन स्टूडेंट को फर्स्ट प्रायोरिटी मिलती है एसएमएस मेडिकल कॉलेज के अंदर, ठीक है। तो पोस्ट बीएससी के अंदर इन सर्विस कैंडिडेट की सीट क्या होती है, फर्स्ट राउंड के अंदर रिजर्व रहती है। परंतु मैं देखता आ रहा हूँ अभी से 3 या 4 साल के अंदर इन सर्विस कैंडिडेट की संख्या बहुत कम हो गई है। पिछले बैच में एक भी इन सर्विस कैंडिडेट नहीं है, इनके इससे भी लास्ट वाले बैच में एक भी इन सर्विस कैंडिडेट नहीं है। तो अगर आपके बैच में इन सर्विस कैंडिडेट आएँगे तो मान के चलो 2 या 3 इन सर्विस कैंडिडेट आ सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं आएँगे। तो मान के चलो अगर 5 इन सर्विस कैंडिडेट आ गए तो आपकी कितनी सीट रिजर्व रहेगी, 20 सीट क्या रहेगी, रिजर्व रहेगी। किसकी, एसएमएस मेडिकल कॉलेज के अंदर, जो Govt college नर्सिंग है, जिसका पोस्ट बीएससी के अंदर, पोस्ट बीएससी के अंदर तो 20 सीट आपकी क्या है, रिजर्व रहेगी। फर्स्ट राउंड के अंदर आपको नहीं मिलेगी, ध्यान रखना, फर्स्ट राउंड के अंदर आपको नहीं मिलेगी। अगर आपका स्कोर 120 में से 120 ही क्यों ना हो, फर्स्ट राउंड में आपको कॉलेज एसएमएस वाला नहीं मिलेगा। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा। आपको क्या करना होगा सर, फर्स्ट राउंड के अंदर एसएमएस ना मिल के अगर जोधपुर मिल गया, क्योंकि आपका स्कोर क्या रहेगा, अच्छा रहेगा, आपको जोधपुर मिलेगा। जोधपुर में जाके आप सारे डॉक्यूमेंट दे देना, वहाँ पे आपको फीस सबमिट करवा देना। जैसे ही सेकंड councelling होगी आप उसे पार्टिसिपेट के लिए यस कर देना, और जैसे ही सेकंड councelling होगी उसमें आपको जो Govt college एसएमएस वाला जो सीट बची तो आपका एडमिशन वहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और जो आपकी फ़ीस वगैरह, जो डॉक्यूमेंट वगैरह जो जोधपुर वाले में सबमिट हुई थी, वो आपको क्या हो जाएगी, रिटर्न हो जाएगी, वापस हो जाएगी, जो कि एक प्रोसीजर के द्वारा ज़्यादा टाइम में नहीं लगता। आपकी क्या हो जाएगी सर, रिटर्न हो जाएगी। इसके बाद बात करता हूँ कि अदर प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में या फिर अदर प्राइवेट नर्सिंग कॉलेज कितने हैं। तो राजस्थान के अंदर टोटल कितने कॉलेज है, राजस्थान के अंदर टोटल 41 पोस्ट बीएससी की कॉलेज है, जिसमें आप डायरेक्ट एडमिशन नहीं ले, ले सकते। अब की बार जो भी एडमिशन होगा राजस्थान के अंदर councelling के थ्रू ही होता है, councelling के थ्रू ही पोस्ट बीएससी का एडमिशन होगा, डायरेक्ट एडमिशन नहीं होता। तो जिन बच्चों को प्राइवेट नर्सिंग के अंदर एडमिशन लेना है, जो आपका क्या हो गया, इंट्रेंस एग्ज़ाम हो गया, जो सात सोलह तारीख को, को सातवें महीने के अंदर इंट्रेंस एग्ज़ाम था 2023 बैच के लिए, 2023-24 बैच के लिए वो हो गया। जिन बच्चों का अगर इंट्रेंस दिया है पोस्ट, पोस्ट बीएससी एडमिशन के लिए, तो आप अपने नंबर के अकॉर्डिंग आप अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हो, प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हो, आप प्राइवेट कॉलेज ले सकते हो। मान के चलो मुझे क्या लेना है, जो ये जो सीकर वाला जो कॉलेज है, ठीक है, अन्नपूर्णा मेडिकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, ये लेना है तो मैं एक नंबर पर इसको प्रायोरिटी रखूँगा। दो नंबर पर अगर मेरे को Birla college of nursing Jhunjhunu वाला लेना है तो मैं ये रखूँगा। इस तरीके से आपको प्रायोरिटी सेट कर देनी है। अगर प्राइवेट कॉलेज ही लेना है तो, तो आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। मान के चलो किसी कैंडिडेट के नंबर क्या है, कम है, यानी कि किसी कैंडिडेट के साठ नंबर है, तो वो क्या करेगा, पहले नंबर पर गवर्नमेंट कॉलेज भर देना, सेकंड पे एस एन भर देना और थर्ड नंबर पे आपको जो पोस्ट बीएससी कॉलेज चाहिए, जैसे चौधरी कानाराम कॉलेज है सातवें नंबर पे झुंझुनू वाला वो चाहिए, तो तीन नंबर पे ये भर देना। अगर आपके नंबर अच्छे हैं, पोस्ट बीएससी के अंदर कोई सीट वैकेंट रहती है तो आपको एसएमएस या एसएन कॉलेज मिल जाएगा। अगर नहीं है तो डायरेक्ट आपको जो कॉलेज आपको चाहिए था वो आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से ही आपको councelling करवानी है, जो councelling अभी हफ्ते भर में आपकी पोस्ट बीएससी की स्टार्ट हो जाएगी, जो हफ्ते भर में पोस्ट बीएससी की स्टार्ट हो जाएगी। टोटल इतने कॉलेज हैं राजस्थान के अंदर, ठीक है, ये ध्यान है आपको रख लेना, ठीक है। अच्छी कॉलेज की संख्या है, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहो तो ये मेरे से पीडीएफ ले सकते हो। जो पीडीएफ लेने के लिए मैं आपको मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, मैं आपको पीडीएफ अप्लाई प्रदान कर दूंगा। मैं आपको इंस्टाग्राम की आईडी आपको मैं बता देता हूँ। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी रहने वाली है, मेरी इंस्टाग्राम की आईडी रहने वाली है जो मैं आपको कमेंट बॉक्स में, पहली बात तो वहाँ पे आपको कमेंट बॉक्स के अंदर आपको मैं इंस्टाग्राम की आईडी की लिंक शेयर कर दूंगा और लास्ट तक आपको मैं बता दूंगा। अब बात करता हूं कि सर राजस्थान के अंदर अब की बार जो पोस्ट बीएससी है इसकी cutoff क्या रहने वाली है, राजस्थान के अंदर पोस्ट बीएससी की cutoff क्या रहने वाली है, क्योंकि ये एक बड़ा डाउट है बच्चों का कि मेरा राजस्थान के अंदर सिलेक्शन हो जाएगा क्या पोस्ट बीएससी के अंदर गवर्नमेंट सीट के अंदर, क्योंकि हर कैंडिडेट, हर बच्चे का सपना होता है कि मैं एक गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर पढ़ाई करूं जहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट रहे और टॉप मेडिकल कॉलेज रहे, ठीक है, जिसमें मुझे अच्छी क्या रहे नॉलेज मिले, ठीक है। तो cutoff के रिगार्डिंग मैं आपको बता देता हूँ। cutoff, cutoff के लिए अपने लेके चलते हैं राजस्थान का जो क्या आया था अभी, जो रिजल्ट आया था उसके ऊपर लेके चलते हैं। रिजल्ट के ऊपर जैसे ही अपने लेके चलते हैं, रिजल्ट अपना क्या हो गया सर, डाउनलोड हो गया। रिजल्ट क्या हो गया अपना, डाउनलोड हो गया। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए पूरी डिटेल बताने वाला हूं, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए ताकि सारे बच्चों के डाउट क्या हो जाए सर, क्लियर हो जाए। क्योंकि बहुत से बच्चों के मेरे पास कॉल मैसेज सब कुछ प्राप्त हो रहे थे कि सर आप पोस्ट बीएससी के बारे में एक ही चैनल है जो जानकारी देता है। 2023।
के बारे में क्यों नहीं जानकारी दे रहे। तो मैं इसी के प्रकार के लिए आपके पास आया हूँ ताकि आप सब बच्चों को जानकारी मिल सके। तो देखो स्टूडेंट, अब की बार जो एग्ज़ाम हुआ है, अब की बार क्या जो हमेशा ही एग्ज़ाम होता है राजस्थान के अंदर 120 मार्क का होता है। 120 मार्क का एग्ज़ाम होता है जिसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। इसलिए अब की बार राजस्थान के अंदर cutoff क्या रहने वाली है, हाई रहने वाली है। हाई इसलिए रहने वाली है कि मान के चलो अभी क्या आ रही है, किसी बच्चे के 104 नंबर आ रही है, जो कि अमन नाम का लड़का है, इसके 104 नंबर आ रहे हैं। इसी प्रकार से बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके मार्क क्या है, 100 से ऊपर है। ऐसे बहुत से बच्चे हैं जिनके मार्क क्या है, 100 से ऊपर है। और राजस्थान के अंदर पोस्ट बीएससी की एसएमएस की सीट कितनी है, जो सभी को चाहिए कितनी है, 20 है। तो इसी प्रकार 20 सीट है राजस्थान के अंदर पोस्ट बीएससी की, जिसमें बहुत से बच्चों के क्या आ रहे हैं, 100 मार्क आ रहे हैं। तो मान के चलो राजस्थान के अंदर जनरल की जो cutoff मान के चलते हैं, जनरल की cutoff मान के चलते हैं, वो अपने 92, जो अपने 95 टू 110 हो सकती है, 92 टू 110 हो सकती है जनरल की cutoff बात कर रहा हूँ मैं, जनरल की cutoff 95 टू 110 हो सकती है। जो ओबीसी कैंडिडेट है उनकी cutoff कितनी रह सकती है, 92, 92 125, सॉरी 105 है ना, 105 है रह सकती है। जो ओबीसी कैंडिडेट है उनकी cutoff है रह सकती है। जो एससी, जो एससी कैंडिडेट है उनकी cutoff क्या रह सकती है, एससी कैंडिडेट की cutoff 82, 82, 80 टू 100 रह सकती है। और जो एसटी कैंडिडेट के कैंडिडेट है, एसटी कैंडिडेट के कैंडिडेट है, उनकी 75 टू 75 टू 95 है रह सकती है। जो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है उनकी ओबीसी कैंडिडेट के एक दो या नंबर ऊपर या नीचे रह सकती है। जो एमबीसी कैंडिडेट है, एमबीसी कैंडिडेट है उनकी ओबीसी से थोड़ी सी क्या रहती है, लो रहती है। ठीक है, ये रही राजस्थान की सीट की मैंने cutoff बता दी। तो आप अगर अच्छी तरीके से cutoff निकालना चाहते हो तो आप ये पीडीएफ मेरे से लेके या फिर साइट से ये पीडीएफ डाउनलोड करके इसमें टोटल कितने कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया, 1000 प्लस कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया है, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। टोटल कितने, एक हज़ार थ्री नाइन, यानी कि इन्होंने कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिए हैं। ज़्यादा कैंडिडेट नहीं है, हर साल इतने ही कैंडिडेट एग्ज़ाम देते हैं। ठीक है, तो इन्होंने एग्ज़ाम दिया है। ये आप पीडीएफ डाउनलोड करके आप ये पता कर सकते हो कि 100 से ऊपर कितने कैंडिडेट है, 100 प्लस कैंडिडेट कितने हैं, 90 से ऊपर कितने हैं। इसी प्रकार से अगर 100 से ऊपर कितने कैंडिडेट हो रहे हैं, 20 कैंडिडेट हो रहे हैं, तो मान के चलो सबका ही ड्रीम क्या होता है, सबका ही ड्रीम क्या होता है, जो एसएमएस वाली Govt college है उसको लेने का। तो अगर 100 से ऊपर 20 कैंडिडेट मिल गए तो cutoff क्या है, 100 से ऊपर रहने वाली है। मैंने देख लिया और इसी प्रकार से मैंने आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो आपकी ये रहने वाली है। फिर भी मैं चाहता हूँ कि आपको पोस्ट बीएससी तो करनी ही करनी है, क्योंकि पोस्ट बीएससी की जो प्राइवेट में जो फीस है वो ज़्यादा नहीं है। एक साल की सत्तर के यानी सत्तर हज़ार रुपये आपकी फ़ीस लगेगी। दो साल के अंदर एक लाख चालीस हज़ार के अंदर आपकी पोस्ट बीएससी हो रही है, क्योंकि विदाउट पोस्ट बीएससी जीएनएम की कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि aiims के अंदर सबके अंदर पोस्ट बीएससी मैंडेटरी कर दिया है। इसलिए पोस्ट बीएससी आप ज़रूर कर लेना, चाहे कोई सा भी कॉलेज आपको मिले। तो I hope मैंने पूरी जानकारी आपको दी है। फिर भी आपके कोई भी डाउट है तो मैं आपको मेरी इंस्टाग्राम आईडी बता रहा हूँ। मेरी इंस्टाग्राम आईडी आप इंस्टाग्राम पे सर्च करना, Balram Prajapati P R A J A P A T I Prajapati bracket में क्या है, लास्ट में क्या है, नाइन सिक्स। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। इस आईडी पे आप मुझे मैसेज कर देना, आपके कोई भी डाउट है मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और आप पोस्ट बीएससी councelling ज़रूर करवाना, जिसके अंदर पोस्ट बीएससी councelling की फ़ीस कितनी रहने वाली है, पाँच सौ पचास रुपये आपकी फ़ीस रहने वाली है, ज़्यादा फीस नहीं रहने वाली है। कॉलेज की प्रेफरेंस मैंने आपको बता दी है। अब आपको डॉक्यूमेंट क्या चाहिए, तो जीएनएम के सारे ऑल ईयर के जीएनएम के डॉक्यूमेंट है, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के सारे डॉक्यूमेंट चाहिए। आपको आरएन नंबर चाहिए, रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए और आपको डिप्लोमा चाहिए, आपको डिप्लोमा चाहिए। प्लस आपने अगर रिजर्वेशन कैटेगरी से फॉर्म भरा है तो आपको क्या चाहिए, ओबीसी, ओबीसी और मूल निवास जिसको बोनाफाइड सर्टिफिकेट बोलते हैं, ये आपको चाहिए ही चाहिए। और जो आपने फॉर्म भरा है उस फॉर्म की प्रिंट आउट आपको चाहिएगा, तो वो संभाल के रखना फॉर्म का प्रिंट आउट। और जो आपका चालान कटेगा पाँच सौ पचास रुपये का ऑनलाइन, उसकी क्या रहेगी कॉपी आपको चाहिएगी, उसकी कॉपी आपको चाहिएगी। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। इसी प्रकार मैंने आपको पूरी जानकारी दी है और जैसे ही councelling स्टार्ट होगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से और आपको जानकारी दे दूंगा, ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए। तो I hope मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी दे दी है। अगर मेरी वॉइस, अगर मेरी नॉलेज, जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ताकि आने वाले जी वीडियो में आपको बेनिफिट मिल सके। और नॉर्सेट के एग्ज़ाम में प्रिपरेशन के लिए ही हमारा चैनल आपको बेनिफिट देता है, तो इसलिए आपको इस सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपका टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।